तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस बहुत ही ज़बरदस्त geography के क्लास में। पता है बहुत शानदार क्लास होने वाला है। 3 और 4 का objective आप चुटकियों में याद कर लेंगे। Objective करना नहीं है, याद कर लेना है, वो ट्रिक के जरिए याद करेंगे, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। सेशन को शेयर कर दिया और फिर से एक बार good morning to all of you, सबको गुड मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं कि आपका सुबह बहुत अच्छा होगा और पूरे ठंडे के साथ का साथ साथ कूल कूल जरूर होंगे। तो चलिए लेसन को शुरू करते हैं हम लोग। 3 4 लेसन में यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। पहला क्वेश्चन है, और थोड़ा सा जूम आउट कर दें, आपको देखने में परेशानी हो रही थी, जूम आउट कर दिए। निम्नलिखित में से भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश, अभी आप जानते हो कि केंद्र शासित प्रदेश जो कि जिस पर केंद्र का अधिकार होता है, जो राज्य से हट के होता है केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा साक्षरता, किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा लोग पढ़े लिखे होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे लक्षद्वीप। वैसे आप बताइए कि जो पढ़ने वाले व्यक्ति होते हैं, जो थोड़ा सा नॉलेजेबल होते हैं, उनको क्या होता है कि लक्ष्य की प्राप्ति होती है कि हम कुछ ना कुछ प्राप्त कर ले। तो आपका ऑप्शन नंबर सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लक्षद्वीप हो जाएगा, ठीक है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग पढ़े लिखे हैं। यहाँ देख सकते हैं कि 2011 का जब जनगणना हुआ था, पूरे भारत को काउंटिंग किया गया था, तो बानवे पॉइंट टू एट परसेंट वहाँ साक्षरता थी केंद्र शासित में। लेकिन अगर बात करें कि भारत के सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा राज्य कौन है, तो वो केरल है। कौन सा है? केरल है, ये आप याद रखेंगे। दो नंबर क्वेश्चन भी बहुत आसान है, मानव विकास के मापन किस प्रकार किया जाता है। अब देखो, जैसे मान लो कि कोई सब्जी खरीदने जा रहे तो किलो में नापते हो ना, ठीक है, तो अब इंसान कितना आगे बढ़ रहा है इसको भी नापना पड़ेगा ना, कि नापोगे क किलो इंसान बढ़ गया, वजन नहीं नापना है, इंसान की क्वालिटी, इंसान कितना अमीर हो रहा है, अगर इसको मापना होगा तो उसको एच डी आई द्वारा नापते हैं, ह्यूमन एच डी आई, ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी मानव सूचकांक द्वारा नापते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। और सबसे पहले पता है कौन, महबूब उल हक ने ये मानव विकास रिपोर्ट दिया था। कब दिया था? 1990 में दिया गया था। कब दिया गया था? 1990 में, याद रखिएगा। एच डी आई उन्नीस सौ एक एक नौ जीरो, उन्नीस सौ नब्बे में दिया गया था। वैसे याद कैसे रखिएगा, तो आप बताइए 9 के बाद क्या आता है, 10 आता है ना, 10 आता है, तो ये याद रखिएगा। अगला 3 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे, अब ये आपका आंसर आपको खुद बताना है कि मानव विकास रिपोर्ट जो है, ठीक है, पहली बार कब प्रकाशित हुआ था, तो 1990, यहाँ टिक भी आपको कर दिए 1990, ताकि आपको जब पीडीएफ मिले ना। और हाँ, पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करके उसको रख लीजिए, बहुत मज़ेदार है, ठीक है। और आपको क्या Telegram channel पर, Gyapan Academy Telegram channel पर आपको मिल जाएगा, Gyapan Academy ऑफिशियल पर, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। यहाँ देखिए तो यहाँ आपको पूरा का पूरा हम डेटा लिख दिए हैं, ठीक है, इसको आपको पढ़ने में बहुत ही सुविधा होगी। यहाँ देखिए तो 1990 में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, सॉरी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मानव विकास रिपोर्ट आखिरकार कौन जारी करता है, कौन बताता है, ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र विकास संघ यूएनडीपी, ठीक है, यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, इसके द्वारा, इस ऑफिस के द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया जाता है कि भाई मानव कितना डेवलप कर रहा है, ठीक है। तो ये किसने किया, तो महबूब उल हक ने किया। और एक भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता यहाँ पे अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन दोनों आदमी मिल करके दिए। तो अमरत माने नहीं मरना, और महबूब उल हक महबूबा वाला, ठीक है, महबूबा से वादा कर लो कि हम कभी नहीं मरेंगे, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। मानव विकास सूचकांक 2016 में जब निकाला गया था तो 188 देशों में देखा गया कि सबसे अच्छा रैंक किसका है और उसमें भारत का कितना है, तो पता है 188 देशों में हम लोग कुछ खास नहीं है, 131 नंबर पे है। और एक नंबर पे कौन आया था, तो नॉर्वे आया था। कौन आया था, नॉर्वे। जब आप वर्ल्ड का मैप देखिएगा तो ऊपर ऐसे तीन गो ऐसे दिखेगा आपको, ठीक है, जिसमें पहला नॉर्वे है, यहीं पे है नॉर्वे, ठीक है, वर्ल्ड मैप में ऊपर वाले में नॉर्वे है जो सबसे आगे है मानव विकास सूचकांक में, और भारत 131 नंबर पे आता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा। यहाँ देखिए, अब मानव विकास कर रहा है तो भाई क्या क्या उसमें होना चाहिए कि ले कि भाई हाँ भाई ये मानव ना बहुत आगे है। तो देखिए पैसा रुपये, इसका मतलब कि उसका स्वास्थ्य ठीक होना चाहिए, उसके पास शिक्षा होना चाहिए, और जीवन स्तर, जीवन स्तर का मतलब पैसा रुपया से बहुत अच्छा से हो, ठीक है। अब मान लीजिए कि आप करोड़पति हैं, ठीक है, और डॉक्टर मना किया कि आपको कुछ नहीं खाना है, ठीक है, माड़ और भात खाना है, बस हो गया काम, तो क्या फ़ायदा, आपके पास कोई संपत्ति नहीं है, मानव विकास आप, आप डेवलप नहीं है, ठीक है, आप खूब मतलब पैसे वाले हैं और आपके पास शिक्षा नहीं है, दूसरे को लूट के लेके चला जाएगा। ये तीनों जिसके पास हो जाएगा, पैसा भी, शिक्षा भी और स्वास्थ्य भी, तो समझो कि वो मानव क्या है, उस इलाका के मानव डेवलप है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 5 नंबर है जो कि बहुत ही शानदार है, इसको थोड़ा बताइएगा। 2016 के मानव विकास सूचकांक के अनुसार कौन सा देश दुनिया में सबसे प्रथम स्थान पर है, तो नॉर्वे है। आपको बताए भी थे नॉर्वे है। हाँ सुनिए, आपको लग रहा होगा सिर्फ वीडियो देख रहे हैं, सुनिए बाबू कमेंट कीजिएगा ना, एक बार कमेंट कीजिए आप लोग, ठीक है, कमेंट कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा, आपको याद करने की जरूरत नहीं है। सोचिएगा अच्छा सबसे ज़्यादा डेवलप देश नॉर्वे, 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 ठीक है, और भारत 131 नंबर पर, ऐसे आप बोलिएगा आपको याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए तो नॉर्वे का H D I human development index zero point, यानी कि एक अगर हिस्सा माने एक देश में तो 0.949 हिस्सा किसका है, नॉर्वे का है, और भारत का है 0.624। अब ये क्या है, तो मानव विकास सूचकांक का मूल्य है, ठीक है। एक में से कितना स्थान लाए, तो एक में से 0.9 ला लिया है सोचो, और एक में से हम लोग 0.6 लाए हैं, तो भाई अंतर है ना। तो ये हो गया आपका नॉर्वे का, और ये हमारा हो गया कितना, आपका भारत का हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि 2016 के अनुसार भारत का मानव विकास सूचकांक का मूल्य कितना है। तो आप अभी बताएं कि भारत का कितना है, भारत का है 2 5, इधर हो जाएगा 6, ये वाला नहीं, ये सॉरी ये नहीं होगा, आपको नीचे दिया गया है ये वाला हो जाएगा, ठीक है।
ये, ये इसका ट्रिक हम बता रहे हैं। दो आ चार कितना होता है, छः होता है ना, तो बस इतना ही है, पॉइंट लगा दीजिएगा, यानी कि छः सौ चौबीस पॉइंट छः दो चार इसका क्या है, मूल्य है सूचकांक का। ट्रिक आपको याद होना चाहिए। अब यहाँ पे आइए, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का साक्षरता दर कितना है। आखिरकार 2011 में जब काउंटिंग हुआ था, पूरे देश को गिना गया था, तो देखा गया था कि पूरे भारत में कितने पढ़े लिखे लोग हैं, तो चौहत्तर पॉइंट चार परसेंट, सात चार चार लगा दीजिए यहाँ पे, ठीक है, चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट यहाँ पे साक्षरता थी, जिसमें महिलाओं का साक्षरता कितना था अगर आपको उससे ये पूछ दिया जाए या पुरुषों का, तो ये भी आपसे बताना पड़ेगा। तो यहाँ आपको देख लीजिए कि यहाँ पे से, सेवन फोर यानी कि चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट पूरा पढ़े लिखे लोग हैं, जिसमें पुरुष बयासी पॉइंट एक चार परसेंट और महिला कितनी है, तो महिला का आपका साक्षरता हो जाएगा आपका पैंसठ पॉइंट चार छः। याद रखिएगा ये महिला वाला जरूर पूछता है बाबू, पैंसठ पॉइंट चार छः, याद रखिएगा चार पाँच छः, ठीक है, पैंसठ पॉइंट चार छः। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत शानदार है। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक साक्षरता है? सबसे ज़्यादा साक्षरता पढ़े लिखे लोग केरल में है, या तो आपको पता ही होगा, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे केरल का साक्षरता यहाँ पे zero point seven nine zero संयुक्त राष्ट्र यानी कि संयुक्त सूचकांक मूल्य यहाँ पे दिया गया है केरल का, जो सबसे ऊपर है, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है कि 2011 के जनगणना के अनुसार महिलाओं का साक्षरता दर इनमें से किसका है? तो ये तो पूरे भारत का था, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा ये वाला पाँच चार पाँच छः बताए थे ना, लगातार जिस नंबर में चार पाँच छः आ जाएगा, इतना नहीं होगा, ये नहीं बोले मतलब इसमें चार पाँच छः है, इसलिए आपका ये हो जाएगा। आपको याद हो रहा होगा, कमेंट करते रहिए बाबू, याद हो जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं यहाँ पे, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से, भारत का बहुत सारा राज्य है ना, उसमें से छः जीरो से छः वर्ष की आयु के बच्चे का लिंगानुपात, लिंगानुपात कितना? अब कहोगे सर ये लिंगानुपात कितना होता है, क्या होता है? तो एक हज़ार अगर एक गांव में लड़का है तो उस गांव में लड़की कितना है, उसी को लिंगानुपात कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे निम्न बच्चे और छोटे बच्चों को देखा जाए लड़का और लड़की का अंतर, तो हरियाणा में, हरियाणा में लड़कियों की संख्या बहुत कम है, ठीक है। तो ये देखिए, तो लड़का ज़्यादा हो जाए लड़की कम हो जाए तो इसी को लिंगानुपात कहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि बिहार का लिंगानुपात नौ सौ अठारह है, यानी कि एक हज़ार लड़का पर नौ सौ अठारह ही लड़कियां हैं। अभी भी कुछ लोग कुंवारे मरने वाले हैं। अगर एक हज़ार एक गाँव में लड़का हो जाए तो नौ सौ अठारह ही पूरा उसका शादी विवाह हो सकता है, नौ सौ अठारह को लड़की से। बाकी देख लीजिए कितना लोग कुंवारे मरने वाले हैं। यहाँ देखिए हरियाणा का लिंगानुपात कितना है, आठ सौ पचास बालिका हैं। अगर एक हज़ार प्रति एक हज़ार बालकों पर आठ सौ पचास, तो लगभग आपको डेढ़ सौ लोग कुंवारे मरने वाले हैं, है कि नहीं। यहाँ देखिए निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में महिलाओं का साक्षरता सबसे कम है? बिहार में कहाँ औरतें को बहुत कम, हम लोग यार सबसे बड़ा प्रॉब्लम है दहेज के चक्कर में लग जाते हैं। जो चीज़ें हम लोग दहेज में देते हैं अपने सिस्टर के लिए देते हैं, उसी चीज़ों को हम लोग अगर बचा के उसमें पढ़ा दें अपनी सिस्टर को, मतलब जो भी है, ठीक है, तो शायद दहेज नहीं लेना पड़े, लड़का सबको दहेज देना पड़े। वैसे मैं किसी का तारीफ नहीं कर रहा हूँ। यहाँ देखिए अगला, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने, बहुत एक विद्वान थे, मानव जनसंख्या की तुलना संसाधनों के अभाव के लिए, अभाव के विषय में चिंता व्यक्त किया है। एक विद्वान थे, वो सोचे कि बाप रे संसाधन माने हमारे जरूरत का सामान कम है और जनसंख्या ज़्यादा है, बड़ा चिंता वाली बात है। पानी कम है, ठीक है, और जनसंख्या ज़्यादा हो रहा है तो पानी का खपत बढ़ेगा ना, तो यही चिंता जताए हैं। पहला व्यक्ति का नाम है रॉबर्ट माल्थस, याद रखिए माल्थस, ठीक है, यही थे जिन्होंने चिंता जताया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तेरह नंबर क्वेश्चन है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसको थोड़ा देर के लिए हटाते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि भारत के योजना आयोग के अनुसार भारत के किस राज्य की कुल जनसंख्या में गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत है? आप योजना आयोग ये रिपोर्ट देता है। वैसे योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी आपको कमेंट में बताना है, हम आपको बस दिन बता रहे हैं, पंद्रह मार्च को हुआ था, लेकिन आपको बताना है सन की कब हुआ था, ठीक है। वैसे गरीबी रेखा के नीचे जनसंख्या जो है किस देश में सबसे ज़्यादा लोग गरीब रहते हैं, गरीब हैं गरीबी रेखा के नीचे, तो छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा, ये टेंथ क्लास का भी क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस वर्ष सुमशेर की एक पुस्तक है स्मॉल इज ब्यूटीफुल, ठीक है, प्रकाशन हुआ था, तो अठारह सौ उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था, याद रखिए उन्नीस सौ चौहत्तर में स्मॉल इज ब्यूटीफुल पत्रिका यानी कि ये प्रकाशन हुआ था, जिसमें गांधी जी के विचार थे। बूढ़ो दिख रहे हैं ना चाचा, तो काका जो भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, पास पास बने घर, ये देखिए चौथा लेसन यहाँ से शुरू हो गया। देखिए तो यहाँ पे पास पास घर बना है ना, यहाँ पे जब पास, एक मिनट थोड़ा सा इसमें हम लोग अलग कलर ले लें, ये जो पास पास घर बन रहा है, एक मिनट थोड़ा बड़ा करें, पास पास घर बन रहा है ना, तो ये देखिए पास पास बने घर ग्रामीण बस्तियों को क्या कहते हैं। देखिए अगर दूर दूर घर रहे तो उसका नाम अलग होता है, उस गांव का उस बस्ती का नाम ही अलग है। अब पास पास घर रहे तो उसे गुच्छित कहते हैं। अब गुच्छित क्यों? क्योंकि अंगूर देखने बड़ी पास पास गुच्छा में रहता है तो उसे गुच्छित कहते हैं। थोड़ा दूरी पर अगर हो जाए, थोड़ा दूरी पर, तो उसे क्या कहते हैं, अर्धगुच्छित कहते हैं। ये आप याद रखेंगे। चलिए यहाँ लिख भी दिए हैं आपको, देख लीजिए। गुच्छित मतलब पास पास बने घर, यहाँ पे अर्धगुच्छित माने किसी बड़े गांव का विखंडन हो जाए, बड़का गांव कोनो टूट जाए, उसे क्या कहते हैं, अर्धगुच्छित कहते हैं। और पूर्वा किसे कहते हैं, तो दूर दूर, बहुत दूर दूर घर बसा हो, ठीक है। मान लो कि गांव में कोनो अमीर लोग सभी लड़ रहे हैं, तो क्या करें, गरीब वहाँ से हट जाते हैं क्योंकि बार बार अमीर परेशान करते हैं, तो उस समय यहाँ पूर्वा बोलते हैं उसको। और ये वाला चार बार objective एग्जाम में पूछा है, इसको रट लो। परिक्षिप्त क्या लिखा है, परिक्षिप्त किसे कहते हैं? परिक्षिप्त बस्ती, तो ऐसा बस्ती जो पहाड़ों पर कहीं कहीं बसा होता है, ठीक है, कहीं कहीं बसा होता है रखवाली वगैरह करने के लिए, उसी को कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये भी आपको याद हो गया होगा। चलिए, परिक्षिप्त वन माने एकाएक कहीं कहीं झोपड़ी तो अब objective थोड़ा देख लिया जाए। दूर दूर तक बिखरे कुछ घरों के समूह को क्या कहते हैं? गुच्छित तो कहेंगे नहीं, हटाओ इसको, ठीक है, हटाइए इसको। अब आ जाइए यहाँ पे पूर्वा बोलते हैं, दूर दूर घर बसे उसे क्या कहते हैं? पूर्वा, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए अब ये आपको बताना है, बताए थे अभी पहाड़ों पर कहीं कहीं घर बसता है, ठीक है, झोपड़ी बसता है, झोपड़ी यहाँ पे समूह होता है, उसे क्या कहते हैं? परिक्षिप्त कहते हैं, माने कहीं कहीं छिपा रहता है एकहन गो एकहन गो, तो उसी को परिक्षिप्त बस्तियाँ कहते हैं। आ जाइए थोड़ा सा बहुत ही अपने यहाँ की ये कहानी हो जाएगी। ग्रामीण बस्तियाँ, गांव के लोगों का क्रियाकलाप किस प्रकार का होता है, कौन सा काम गांव के लोग कहते हैं करते हैं? तो देखिए प्राथमिक कार्य करते हैं। आपकी क्यों प्राथमिक में कृषि आ जाता है, और द्वितीयक में आ जाता है उद्योग माने बिजनेस, और तृतीयक में आ जाता है नौकरी। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे कृषि होता है, ग्रामीण बस्ती में कृषि होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, आ जाइए हम लोग थोड़ा सा इतिहास के बारे में जान लें। भारत में नगरों का अभ्युदय किस काल में हुआ था? सबसे पहले शहर बनना कब शुरू हुआ था? प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल या ऐतिहासिक काल, ये आपको क्वेश्चन बताना है, ठीक है। तो प्राग ऐतिहासिक काल हो जाएगा। वैसे आपको एक चीज़ बता दें, ठीक है, यहाँ देखिए प्राग ऐतिहासिक काल पाषाण काल को कहते हैं, तो आद्य ऐतिहासिक काल आंसर आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आद्य ऐतिहासिक काल होना चाहिए, भले प्राग दिया लेकिन आद्य होगा, क्योंकि जानते हो नगर बनने की शुरुआत आद्य से ही हुआ है। अब कहिएगा सर ये क्या बोल रहे हैं, देखिए प्राग ऐतिहासिक काल आदि मानव को कहते हैं, ठीक, आदि जैसे ये पढ़ा लिखा नहीं था। आद्य ऐतिहासिक काल मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, सिंधु घाटी को कहते हैं, वो पढ़ा लिखा था लेकिन ऐसा लिखा कि कोनो पढ़बे नहीं किया, ठीक है, डॉक्टरे था। और ऐतिहासिक काल में हम लोग अभी जो इतिहास पढ़ रहे हैं तो इतिहास को तीन खंडों में तोड़ दिया गया था, इसमें पढ़ा लिखा नहीं, इसमें ऐसा लिखा कि कोई पढ़बे नहीं किया, और हम लोग का ऐतिहासिक अभी का जो चल रहा है ये सब इतिहास है। तो यहाँ देख लीजिएगा, यही है, आप पढ़ सकते हैं इसको, पता नहीं जहर पुदीना क्या क्या लिखा है ना इसमें, ठीक है, तो बाबू ये आप नहीं पढ़ सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिख दिए। अगला बीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक प्राचीन नगर कौन है? सबसे पुराना नगर जहाँ पे सबसे ज़्यादा धर्म का भी स्थल माना जाता है, तो वाराणसी सबसे पुराना है, याद रखिएगा। बनारस जो यूपी में पड़ता है, कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है। तो आपको ये समझ में आ रहा होगा ना, और लग रहा होगा कि आपके लिए हम मेहनत कर रहे हैं, तो प्लीज़ बाबू इसको शेयर कर दीजिए। और देखिए आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जितना लाइक और कमेंट कीजिएगा उतना पूरा का पूरा ये वीडियो फैलेगा और सभी विद्यार्थियों के पास जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, 2011 में भारत में शहरीकरण का स्तर क्या था? इकतीस पॉइंट एक छः परसेंट, तीन दूना छः एक एक डाल दीजिएगा, इकतीस पॉइंट छः सोलह एक वन छः मतलब वन छः एक छः परसेंट, ठीक है, यही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाँ, माउंट आबू पर्वत, यहाँ देख रहे हो ना गुरु शिखर, ठीक है, यहाँ देखिए माउंट आबू निम्नलिखित में से किस प्रकार का नगर है? तो आपको बता दें यहाँ पे कि यहाँ पे लोग घूमने जाते हैं, राजस्थान में माउंट आबू पड़ता है। कहाँ पे? यहाँ पे लोग घूमने जाते हैं, तो पर्यटक स्थल है। क्या है? पर्यटक स्थल है, ठीक है। और यहाँ पे है क्वेश्चन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पर्यावरण में परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियाँ, परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियाँ, आप थोड़ा सा जूम आउट करने दो, बड़ा क्वेश्चन हो गया है। परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियों की अपेक्षा नहीं की जाती है। परिक्षिप्त माने जो पहाड़ पर रहता है, तो आपको पता होना चाहिए कि पहाड़ पर रहने वाला कौन, तो ये यहाँ पे जलोढ़ मृदा पहाड़ वहाड़ नहीं होता है जलोढ़ मृदा में, क्योंकि बिहार इधर क्या बोलते हैं पंजाब हरियाणा ये सब जलोढ़ मृदा पाई जाती है, यहाँ इतना पहाड़ कहाँ होता है, तो यही आपका सही नहीं होता है। यहाँ पे लिखा है ना कि परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियाँ की अपेक्षा नहीं की जाती है, तो यहाँ पे नहीं की जाती है। इसमें भी पहाड़ी होता है, इसमें भी पहाड़ी होता है, राजस्थान में भी होता है। ये राजस्थान का ना है जी, ये कौन सा माउंट आबू जो ऊपर वाला यहाँ पे, ये माउंट आबू राजस्थान का है, ठीक है। चौबीस number question, most important question ये भी है, भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? माने यहाँ पूरा देखा जाए तो नगर वहाँ पे नगर वो नहीं होना चाहिए, तो पचहत्तर परसेंट से अधिक जनसंख्या प्राथमिक खंड में संलग्न है, यही होगा। आपको पता होना चाहिए कि भारत में पूरा का पूरा नगर नहीं है, सबसे ज़्यादा लोग ग्रामीण, लगभग पचहत्तर परसेंट लोग क्या हैं, प्राथमिक खंड में कृषि का काम करते हैं, ठीक है। एट लास्ट क्वेश्चन का होना चाहिए कि निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा महानगर कौन है? तो आपको हम एक चीज़ बता दे रहे हैं, देखिए सबसे बड़ा, ये पूरा भारत का मैप ऐसे मान लीजिए कि है, तो पहला सबसे बड़ा मुंबई, उसके बाद से इस साइड कोलकाता, ठीक, उसके बाद से आपका मिल जाएगा यहाँ पे कौन सा, दिल्ली, ऊपर है ना बीच में दिल्ली है बीच में, और लास्ट में चेन्नई। तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पे सबसे बड़ा मुंबई हो जाएगा, तो ऑप्शन में आप भी हो जाएगा। अब इसको कभी-कभी क्रम में सजाने को भी दे देता है, देखिए यहाँ पे बड़े नगरों का क्रम मुंबई, कोलकाता, दिल्ली और चेन्नई, और आपको इसी क्रम में सजा देना है। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर हम नहीं देंगे, आपको खुद बताना है कि निम्नलिखित नगरों को कौन सा वर्ग पदानुक्रम का क्रमबद्ध है, इसको क्रम में सजा दीजिए, कौन सा होगा, पहले बृहद मुंबई, फिर कोलकाता, फिर दिल्ली, फिर चेन्नई, ठीक है। तो चेन्नई एक्सप्रेस सेशन को शेयर कर दीजिए। अगर देखिए, अगर आप अपने Gyapan Academy से प्यार मोहब्बत करते हैं, इश्क करते हैं, तो एक काम आप जरूर कीजिए, आप इसको अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में ज़रूर बाबू डाल दीजिए, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है। अगर ऐसा लग रहा हो कि आपके लिए मेहनत हुआ है तो ऐसा ज़रूर कीजिए बाबू, ठीक है।
तो फिर हम लोग अगले लिस्ट, अगले दिन जो हम लोग objective करेंगे वो 2 या 3 लेसन लगातार करके इसको 2 से 3 दिन में कंप्लीट करेंगे। दूसरा geography शुरू करेंगे और हिस्ट्री भी साथों साथ आपका चलता रहेगा और दोनों कंप्लीट हो जाएगा। और ये मेरी गारंटी है कि हिस्ट्री और geography में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर एक भी क्वेश्चन छूट गया ना तो फिर आप जो बोलिएगा आप कमेंट में जरूर कीजिए कि सर मेरा क्वेश्चन छूट गया है, क्योंकि देखिए बाबू आपको याद भी हो जाएगा। तो चलिए आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं, आप उसको कमेंट में उसका आंसर दीजिएगा कि पूरे भारत में सबसे कम पढ़े लिखे लोगों का साक्षरता कहाँ है, पहला क्वेश्चन। और दूसरा क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ हैं, दूसरा क्वेश्चन। ये दोनों क्वेश्चन का आपको आंसर कमेंट में बताना है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।